बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my YouTube channel. आज हम बनाएंगे alfredo pasta बिल्कुल न्यू स्टाइल में। तो चलिए चलते हैं रेसिपी की जानिब। एक पैन को हमने चूल्हे पे रखा, फ्लेम हमारी लो टू मीडियम है। उसमें हमने डाला फाइव टेबल स्पून के बराबर वेजिटेबल ऑयल। ऑयल गर्म हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे लहसुन का पेस्ट वन टेबल स्पून के बराबर और इसको फ्राई करेंगे। जब ये लाइट गोल्डन हो जाए तो हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। एक बड़े साइज़ की प्याज मैंने फाइनली चॉप करके रखी हुई है पहले से ही, वो मैं इसमें ऐड करूँगी। ये बिल्कुल न्यू स्टाइल में रेसिपी बनी है। I am sure कि आपने पहले ये रेसिपी आपकी नज़रों से नहीं गुजरी होगी। आप इसको घर पे ज़रूर ट्राई करें। 500 ग्राम के बराबर चिकन बोनलेस मैंने बॉईल करके रखा हुआ था पहले से, तो वो मैंने जो है इसमें ऐड किया और इसमें ऐड किया वन टीस्पून के बराबर black pepper powder, according to taste salt डालें और वन टीस्पून जो हमने रेड चिली फ्लेक्स डाले थे डाले। और वन टीस्पून हम इसमें डालेंगे अदरक का पाउडर। और थ्री टेबल स्पून के बराबर डालें इसमें सोया सॉस। और इसको अच्छे से बनाएं। आप मेरे साथ रहिए, मेरी वीडियो को एंड तक देखिए और साथ साथ इंग्रेडिएंट्स नोट करते जाएं ताकि जब आप इसको घर पर ट्राई करें तो आपको कोई मसला पेश ना आए। ये देखें जी, हमारा चिकन तकरीबन जो है वो भुन चुका है, कलर भी इतना खूबसूरत आ गया है। दो दरमियाने साइज़ की शिमला मिर्च मैंने चॉप करके रखी हुई थी। जब चिकन भुन जाए तो फिर शिमला मिर्च ऐड कर दें। शिमला मिर्च को ज़्यादा नहीं पकाना वरना ये इसका कलर निकल जाता है। इसको बस हल्के हाथों से बनाएं और इसको अलग निकाल के रख दें। ये देखें जी, हमने इसको अलग कर दिया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की जानिब। पैन में हमने आधी प्याली के बराबर वेजिटेबल ऑयल डाला, उसमें थ्री टेबल स्पून हमने डाला ऑल पर्पस फ्लोर और उसको अच्छी तरह पकाएं। इसका कलर जो है वो लाइट गोल्डन की तरफ चला जाए।
ये देखें जी, हो गया है। अब हमारे हमारे पास जो है चिकन स्टॉक पड़ा हुआ था, वो हमने एक कप डाला इसमें और इसको चम्मच को साथ साथ हिलाएं। ये अभी गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। ये देखें जी, ये थिक हो गया। और अब हम इसमें डालेंगे एक कप दूध। आप रॉ मिल्क यूज़ करें या जो भी अवेलेबल हो वो यूज़ कर सकते हैं। ये एक पिंच के बराबर हमने इसमें डाला ओरिगानो लीव्स, सिर्फ खुशबू के लिए, और one teaspoon black pepper powder, one teaspoon नमक। और अब हम इसमें डालेंगे ड्राइड मिंट, जो हमारी जो मदर्स हैं वो घर में ज़रूर रखती हैं, पुदीना खुश्क करके। ये इस रेसिपी की जो है वो जान है। इस रेसिपी के फ्लेवर को बहुत बूस्ट कर देगा। इसको अच्छी तरह मिक्स करें। ये देखिए हमारी स्टफिंग जो है वो गाढ़ी होना शुरू हो गई है, काफ़ी हद तक थिक हो चुकी है। अब मैं इसमें चीज़ ऐड कर रही हूँ, लेकिन ये ऑप्शनल है, आपके पास अवेलेबल है आप डालें, अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप ना डालें। मुझे इसकी डिमांड आई थी तो मुझे इस्तेमाल करनी पड़ी। मैं इसमें डाल रही हूँ आधी प्याली के बराबर मोज़रेला चीज़। इसको अच्छी तरह मिक्स करें। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इसमें एक स्लाइस डाल दें चेडर चीज़ का। ये देखिए जी, एक स्लाइस चेडर चीज़ हमने डाला और इसको अच्छी तरह आप जो है वो भून लें, यहाँ तक कि जो हमारी स्टफिंग है ये थिक हो जाए। ये देखें जी, तकरीबन पाँच से दस मिनट इसको पकाया है तो ये इस कंडीशन में आ गया है। अब हम इसमें अपना चिकन रेडी हुआ चिकन जो है वो इसमें ऐड करेंगे। यहाँ पर आप मसाला जात भी टेस्ट कर सकते हैं, जिस तरह भी आप नमक मिर्च कुछ भी ऐड करना चाहें वो आप ऐड कर लें। ये देखिए हमने इसको मिक्स करने के बाद अलग पैन में निकाल दिया। अब हम चलते हैं alfredo pasta बॉईल करने की जानिब। पैन में हमने जो है पानी डाल दिया है ताकि वो बॉईल हो जाए। ये देखिए उसमें बबल्स आना शुरू हो गए हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे one tablespoon oil, cooking oil और वन टेबल स्पून सॉल्ट।
I am sure ये रेसिपी आपकी नज़रों से पहले नहीं गुजरी होगी। आप इसको ज़रूर घर पे ट्राई करें। ये बहुत अच्छी और बहुत फ्लेवरफुल रेसिपी बनी थी। चलिए जी, अब हम इसमें पास्ता डालना शुरू करते हैं। alfredo pasta, fettuccine pasta भी कहते हैं इसे। दूसरे जो पास्ता घरों में अवेलेबल होते हैं, एल्बो पास्ता या शेल पास्ता, वो पाँच से सात मिनट में बॉयल होकर रेडी हो जाते हैं, लेकिन fettuccine pasta जो है वो डबल टाइम में बॉयल होगा। तो ये बात आप जहन में रखें कि इसको बॉयल करते हुए आपका टाइम जो है वो थोड़ा ज़्यादा लग सकता है। इसको कवर कर दें। पाँच से सात मिनट के बाद हम इसको देखेंगे। पाँच से सात मिनट के बाद हमने देखा कि ये देखें, ये पाँच से सात मिनट के बाद भी तकरीबन उसी शेप में ही है। तो हम चम्मच हल्के हाथों से हिला के इसको दोबारा बंद कर देंगे। ये देखिए, अब तकरीबन दस मिनट के बाद इसको देखा तो ये कुछ रेडी मिला, लेकिन फिर भी इसको दो से तीन मिनट के लिए बॉईल किया ताकि कोई कसर ना रहे। ये देखें जी, ये रेडी हो गया है। अब हम इसको स्टेन कर लेंगे। ये देखिए, हमने इसको अच्छी तरह जो है वो स्टेन कर लिया है। अब हम उसी पैन में जो है अपनी स्टफिंग डालेंगे जो हमने रेडी की थी। कितना ब्यूटीफुल टेक्सचर है। अब हम इसमें अपना पास्ता जो है वो ऐड करेंगे और अच्छी तरह इसको हिलाएंगे, मिक्स करेंगे अच्छी तरह। स्टफिंग जो है वो हर पास्ते की हर उसमें लग जाए। यहाँ पर जो है फ्लेम को आप बिल्कुल लो रख, लो कर लें। ये देखिए जी, हम अच्छी तरह इसको मिक्स कर रहे हैं। मिक्स करने के बाद जो है हम इसको टमाटो केचप के साथ सर्व करेंगे। ये हमारी फाइनल लुक है जी। ये देखें जी, आप मेरी रेसिपी को अगर आपने लाइक किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।